आज की वीडियो में हम जानेंगे प्रोडक्शन सिस्टम के बारे में और उसके टाइप्स के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करें। What is a production system? क्या है प्रोडक्शन सिस्टम? यह सवाल इंटरव्यू से भी रिलेटेड है। किसी भी चीज को इनपुट से आउटपुट में बदलने की प्रक्रिया को हम प्रोडक्शन कहते हैं। यानी हमारे पास कोई इनपुट रिसोर्स है, उन पर कोई प्रक्रिया करके यूजफुल आउटपुट में बदलने की प्रक्रिया होती है, उसे प्रोडक्शन कहा जाता है। अब यह इनपुट कई प्रकार के हो सकते हैं। अगर कोई दरवाजा बनाना है तो उसके लिए लकड़ी, प्लाईवुड, फेविकोल, जो आदमी यह दरवाजा बना रहा है वह, यह सब हमारे इनपुट रिसोर्सेज है। इनसे हम दरवाजा बनाने की प्रक्रिया करते हैं और एक दरवाजा तैयार करते हैं, उसे ही प्रोडक्शन या मैन्युफैक्चरिंग कहेंगे। चार प्रकार से प्रोडक्शन किया जाता है, जिसमें पहला है
यूनिट और जॉब टाइप ऑफ प्रोडक्शन। इसे वन ऑफ प्रोडक्शन भी कह सकते हैं, यानी कि कोई कस्टमर के स्पेशल ऑर्डर पर किसी स्पेशल आइटम या जॉब का कुछ संख्या में यूनिट तैयार किया जाता है, इसे ही वन ऑफ प्रोडक्शन कहा जाता है। जैसे कि किसी डाई को तैयार करना, किसी स्पेशल चीज को सीएनसी वीएमसी में बनाने के लिए उसके लिए फिक्सचर तैयार करना वगैरह, यह सब वन ऑफ प्रोडक्शन में आता है। Number two, batch type of production. Batch type production भी एक प्रकार से वन ऑफ प्रोडक्शन जैसा ही है, बस फर्क इतना है कि इसमें एक यूनिट का पूरा बैच तैयार किया जाता है। स्पेशल ऑर्डर पर इसे बैच टाइप प्रोडक्शन कहते हैं। Number three, mass production. Mass production को कंटिन्यू प्रोडक्शन सिस्टम भी कह सकते हैं, जिसके बारे में हम आगे जानेंगे। मास प्रोडक्शन यानी ज्यादा रॉ मटेरियल को फिनिश मटेरियल में बदलना, इसे मास प्रोडक्शन कहा जाता है। मास प्रोडक्शन में कंटिन्यू प्रोडक्शन चलता रहता है।
मास प्रोडक्शन वहां काम आता है जहां प्रोडक्ट की डिमांड बहुत हाई है। जब हम कोई बड़ी क्वांटिटी में प्रोडक्ट डेवलप करते हैं, कार बनाना, दवाई, कोल्ड ड्रिंक्स, कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम वगैरह, तो उसके लिए जरूरत होती है असेंबली लाइन की, छोटे छोटे इनपुट को जोड़ के एक आउटपुट तैयार करना।
Number four, continuous production process. Continuous production यानी लगातार चलने वाला, अर्थात हफ्ते के सात दिन और साल के तीन सौ पैंसठ दिन, जैसे कि कोई ऑयल रिफाइनरी है, पेट्रोल है, डीजल है, तो यह वो प्रोडक्ट है जिसकी डिमांड रोज रहती है। कंटिन्यूअस प्रोसेस में यूनिट को टाइम पर बनाने की चुनौती रहती है, इसलिए इसमें ऑटोमेशन का अधिक यूज किया जाता है। Continuous production process not flexible. यह प्रोसेस में हम जल्दी से दूसरा प्रोडक्ट नहीं बना सकते, यह एक ही प्रोडक्ट के लिए काम आता है। तो आज की वीडियो में हमने जाना प्रोडक्शन सिस्टम और प्रोडक्शन टाइप्स के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, और आपको कोई भी सवाल हो वीडियो के रिलेटेड तो कमेंट करके बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।